किसान भाइयों नमस्कार। आज हम गन्ने की पौधा फसल कटाई के बाद फसल अवशेष प्रबंधन पर बात करेंगे। आ, किसान भाइयों, गन्ने की पौधा फसल काटने के बाद जो हमारे सामने समस्या आती है, ganne ki Patti हम लोग जला देते हैं, उससे बहुत ही हानि आ, किसान भाइयों हमें होती है। सबसे पहले ये हानि है कि पत, गन्ने की पत्ती जब हम जलाते हैं तो वायु प्रदूषण बढ़ता है। दूसरा, जो हमारी खेत को ऑर्गेनिक कार्बन मिलने वाला था वो हम जला देते हैं, जिससे ज़मीन की उर्वरा शक्ति घटती है। तीसरा नुकसान, जब हम गन्ने की पत्ती को जलाते हैं तो हमारी ज़मीन का टेम्परेचर काफ़ी बढ़ जाता है, जिससे ज़मीन में उपस्थित सूक्ष्म जीवाणु मर जाते हैं, जिससे हमारी ज़मीन की उर्वरा शक्ति घटती है। और प्राकृतिक खेती में विशेष रूप से सूक्ष्म जीवाणुओं पर आधारित है, जो कि उसमें विशेष रूप से हानि होती है। इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है कि गन्ने की पौधा फसल कटाई के बाद उचित रूप में फसल प्रबंधन करना आवश्यक है, जिसके लिए ganne ki Patti को काटना mulcher के माध्यम से बहुत ही आवश्यक है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ट्रैक्टर के साथ mulcher को जोड़ करके ganne ki Patti की कटाई की जाती है। किसान भाइयों, ganne ki Patti काटने से कई सारे लाभ हैं। हमारी उर्वरा शक्ति बढ़ती है, क्योंकि ज़मीन में जीवांश कार्बन बढ़ता है ganne ki Patti को काटने से। ganne ki Patti कटने के बाद मल्चिंग का बहुत अच्छा कार्य करती है और ganne ki Patti काटने से हमारी ज़मीन की उर्वरा शक्ति भी बढ़ती है, जल धारण की अक्षमता भी बढ़ती है, जिससे हमारा उत्पादन बढ़ता है। इसलिए मेरा किसान भाइयों से अनुरोध है कि ganne ki Patti को न जलाएं, उसका फसल अवशेष प्रबंधन करें और mulcher की सहायता से उसकी कटाई करें। धन्यवाद। किसान भाइयों, यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें। धन्यवाद।